UJJAWAL BHARAT NEWS, देश की प्रखर आवाज़।
अब नए अंदाज।
नमस्कार दर्शक मित्रों, मैं आचार्य दुर्गा प्रसाद शास्त्री आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल में, जहां पर हम आपका राशिफल के वीडियो बनाते हैं और साथ में उपयोगी टिप्स तो रहती है। अगर आपकी भी कोई समस्या, कोई सवाल है तो हमारा फ़ोन नंबर नीचे दिया हुआ है, वहां पर आप हमारा संपर्क कर सकते हैं और हम आपको योग्य टिप्स जरूर देंगे। मित्रों, समस्या का समाधान ही हमारी टिप्स होती है, इसलिए हमारा हक है कि आप हमारे चैनल में पहली बार जुड़ रहे हैं तो आप उसे सब्सक्राइब करिए और अगर आपको अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए और कमेंट में भी आप अपने सवाल हमें भेज सकते हैं। समस्या आपकी कोई वास्तु की हो, ज्योतिष की हो, कोई मुहूर्त की हो, कुंडली मैचिंग की हो या और कोई हो, तो आप हमारा संपर्क करिए। हमारा फ़ोन नंबर नीचे दिया हुआ है। तो चलिए मित्रों, शुरू करते हैं पहले आज का पंचांग, इसके बाद हम जानेंगे आपकी समस्या का समाधान। आज मंगलवार का दिन है। पहले भगवान गणेश को वंदन करते हैं। ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। भगवान सूर्य के चरणों में वंदन करके, भगवान गणपति के चरणों में वंदन करके हम शुरू करते हैं आपका पंचांग। आज विक्रम संवत 2081, शक संवत 1945 और वीर संवत 2550। दिनांक की बात करते हैं तो 21 मई 2024 मंगलवार का दिन है। आज का जो नक्षत्र है वह चित्रा रहेगा पाँच बज के छियालीस मिनट तक। इसके बाद स्वाति नक्षत्र की शुरुआत होगी और आज वैशाख शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है और जेठ शुक्ल, आज वैशाख शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है। योग आज व्यतिपात है जो बारह बज के चौंतीस मिनट तक रहेगा और परियान योग इसके बाद शुरू होगा। करण आज आपका तैतिल रहेगा सत्रह बज के इकतालीस मिनट तक। इसके बाद कौलव करण की शुरुआत होगी। आज की राशि तुला रहेगी, यानी रत अक्षरों पे नामकरण किया जाएगा। जो बच्चे आज जन्म ले रहे हैं, उन जिनका जन्मदिन है, उन सभी को हमारे चैनल के परिवार की तरफ से खूब खूब हार्दिक शुभकामनाएं। सुखी रहें, संपन्न रहें और जीवन में आगे बढ़ते रहें, यही हमारी भगवान से प्रार्थना। तो चलिए मित्रों, ये तो हमने जाना आज का पंचांग। अब हम जान लेते हैं आज का राशिफल। शुरुआत पहले करते हैं मेष राशि से।
अलई अक्षरों से जिनका नाम प्रारंभ होता है उनके लिए मन में उत्साह रहेगा, काम करने की क्षमता रहेगी, पावर रहेगा, लेकिन थोड़ा स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत आने की संभावना बनी है। पति पत्नी का साथ सहकार रहेगा। गलत बाजारों से दूर रहने की जरूरत है और अंधा विश्वास कहीं नहीं करना। संतान को लेकर जो चिंताएं थी उनमें राहत मिलेगी। क्या करेंगे तो ओम होम जुम शाह मंत्र का प्रयोग करिए। भगवान गणेश के मंदिर में दुर्वा अर्पण करके दिन की शुरुआत करिए, अच्छा दिन रहेगा। चलिए अब जान लेते हैं हम वृषभ राशि बबाऊ अक्षरों से जिनका नाम प्रारंभ होता है उनके लिए। आपके ग्रहों की स्थिति सामान्य रूप से अच्छी और सुंदर है। छोटी बड़ी यात्राओं पे आपका जाना बन सकता है। जिन पर विश्वास किया था वहां से घात होती हुई दिखाई देती है। शादी संबंध की बातें पूरी होंगी। संतान प्राप्ति का योग भी बन रहा है। नौकरी में प्रमोशन या तो ट्रांसफर दोनों चीजों की संभावना दिखाई दे रही है। तो क्या करेंगे आप? तो दिन को और शुभ बनाना है तो व्यसन से आपको मुक्त रहना है और शिव जी पर जलाभिषेक करके चावल का दान गरीब को देना है। इसके बाद दिन ठीक रहेगा। चलिए अब जानते हैं हम मिथुन राशि क छ घ अक्षरों से जिनका नाम प्रारंभ होता है उनके लिए। आपके लिए कामकाज में तो सफलता मिल रही है। नौकरी अगर नहीं थी तो मिलने के चांस दिखाई दे रहे हैं। व्यापार और वाणिज्य में फायदा दिख रहा है। यकीन जिस पर था उसी पे रखिए। गलत लोग बहुत से आएंगे जहां आप गलत झांसे में नहीं आना है। जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है और सरकारी कामकाज से फायदा होगा। उपाय के तौर पर आज आपको गाय को घास खिलाकर दिन की शुरुआत करें, अच्छा रहेगा। चलिए अब हम जान लेते हैं कर्क राशि ट ह अक्षरों से जिनका नाम प्रारंभ होता है उनके लिए। आपके ग्रहों की स्थिति सामान्य अच्छी और सुंदर है। कुछ नया काम जो आपने सोचा था वह पूर्ण हो रहा है। नौकरी वगैरह प्राप्त होने के चांस हैं। संतान वगैरह प्राप्त होंगे। साथ में शादी वगैरह की बातों में भी सफलता मिलेगी। लेकिन शेयर बाजार या अन्य बाजारों से जरा दूर रहना है। पैसों का लेन देन बिल्कुल न करना।
उपाय के तौर पर आज अपने व्यसन से दूर रहिए और ख़ास तौर पर एक गरीब को वस्त्र दान देकर दिन की शुरुआत करिए, अच्छा रहेगा। चलिए मित्रों, अब जानते हैं हम सिंह राशि, मट अक्षरों से जिनका नाम प्रारंभ होता है उनके लिए। आपके लिए ग्रहों की स्थिति सामान्य रूप से अच्छी सुंदर है। यात्रा वगैरह पे आप भी जा सकते हैं, नए लोगों की मुलाकात भी आपकी होगी और कुछ बड़े काम भी आप कर पाओगे। तो क्या करोगे? तो आज आपको ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करना है और दिन की शुरुआत करनी है। आपका दिन शुभ और सुंदर रहेगा। चलिए मित्रों, अब हम जान लेते हैं कन्या राशि, पठन अक्षरों से जिनका नाम प्रारंभ होता है उनके लिए। आपके लिए ग्रहों की स्थिति सामान्य रूप से सुंदर बढ़िया है। कुछ नया काम आपका जो बाकी था वह पूर्ण हो रहा है। सरकार से कुछ लेन देन बाकी थे वह भी पूर्ण होंगे। हाँ, जल्दबाजी में आज कोई काम न करना और क्रोध से दूर रहने की जरूरत है। माता और पिता के बीच के संबंध बिगड़ सकते हैं, तो सावधानी जरूरी है। पैसों की लेन देन से जरा मित्रों दूर रहना। क्या करना है? तो आज घर में घी का दीपक जलाइए और शिव जी पर जलाभिषेक करके दिन की शुरुआत करिए। आपका दिन सुंदर और बढ़िया रहेगा। चलिए मित्रों, अब जान लेते हैं हम तुला राशि, र त अक्षरों से जिनका नाम प्रारंभ होता है उनके लिए। आपके ग्रहों की स्थिति सामान्य अच्छी है। यात्रा वगैरह पर आप भी जा सकते हैं, नए लोगों की मुलाकात भी हो सकती है और कुछ गलत लोग भी आपके पास आ सकते हैं। तो गलत लोगों से जरा दूर रहने की बहुत ज़रूरत है। पैसों का लेन देन करने से भी सावधान रहिएगा। क्या करना होगा? तो ओम हौम जुम सह मंत्र का प्रयोग करके दिन की शुरुआत करें, आपका दिन सुंदर और बढ़िया रहेगा। चलिए मित्रों, अब जानते हैं हम वृश्चिक राशि न या अक्षरों से जिनका नाम प्रारंभ होता है उनके लिए। आपको संतान प्राप्ति के योग दिख रहे हैं, कुछ मन की इच्छाएं परिपूर्ण हो रही हैं, स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं में राहत मिलेगी, नौकरी व्यापार में सफलता मिलेगी, कोर्ट कचहरी में भी फायदा है। उपाय के तौर पर आज आपको किसी गलत आदमी के संगत में पड़ने की आवश्यकता नहीं है और गुड़ का दान से मंदिर में देकर दिन की शुरुआत करो, आपका दिन शुभ रहेगा।
चले मित्रों, अब जान लेते हैं हम धन राशि भ ढ फ ध अक्षरों से जिनका नाम प्रारंभ होता है उनके लिए। आपके लिए ग्रहों की स्थिति सामान्य अच्छी सुंदर है। यात्रा वगैरह पर आप भी जा सकते हैं, नए लोगों की मुलाकात भी हो सकती है और कुछ गलत लोग भी आपके पास आएंगे। विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा है, उनके एडमिशन वगैरह में फायदा होगा। क्या करेंगे तो आज आप घर में घी का दीपक जलाइए और चने की दाल, गुड़ और हल्दी पाउडर का दान किसी भी विष्णु मंदिर में देकर दिन की शुरुआत करिए। आपका दिन शुभ और सुंदर है। चलिए दर्शक मित्रों, अब जानते हैं हम मकर राशि। मकर राशि वाले जातकों को अपने संतान को लेके थोड़ी सी चिंता होगी, उसके कैरियर को लेके भी चिंता हो सकती है। सोर्स ऑफ इनकम आपकी बढ़ती हुई नजर आ रही है। कुछ मन में चिंता और टेंशन जरूर है। फंसे हुए पैसे वापस आते हुए नहीं दिख रहे हैं। किसी पर अंधा विश्वास बिल्कुल न करिए और साथ में आप अपने काम से काम रखिए, यह जरूरी है। स्वास्थ्य भी आपका ठीक नहीं रहेगा। क्या करना होगा तो आज ओम होम जुम शाह मंत्र का प्रयोग करिए, शिव जी पर जलाभिषेक करिए, दिन की शुरुआत कीजिए, आपका दिन शुभ रहेगा। चले मित्रों, अब जानते हैं हम कुंभ राशि ग श स अक्षरों से जिनका नाम प्रारंभ होता है उनके लिए। आपके लिए छोटी बड़ी यात्राओं पे जाना बन सकता है। जमीन मकान संबंधी प्रश्नों का सॉल्यूशन आ सकता है। पति पत्नी के बीच में चल रही कोर्ट मैटरों में भी शांति होने की संभावना दिख रही है। यात्रा प्रवास पे भी आप जा सकते हो। वाहन वगैरह चलाने से सावधान जरूर रहिएगा। जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लिया जाता। क्या करेंगे मित्रों तो आज आप अपने घर में घी का दीपक जलाइए और एक गरीब को भोजन खिलाकर दिन की शुरुआत करिए। आपका दिन शुभ और सुंदर रहेगा। चलिए मित्रों, अब जान लेते हैं हम मीन राशि द च झ थ अक्षरों से जिनका नाम प्रारंभ होता है उनके लिए। आपके ग्रहों की स्थिति सामान्य रूप से सुंदर और बढ़िया है। यात्रा प्रवास में आप भी जा सकते हैं। नए लोगों के साथ की मुलाकात भी आपकी होगी। कुछ गलत लोग भी आपके पास आएंगे, लेकिन अपने जल्दबाजी में पड़ने की जरूरत नहीं है। किसी को सोचे समझे बिना, परखे बिना विश्वास करने की जरूरत नहीं है। दूसरी बात, व्यापार में वृद्धि होगी। नौकरी में प्रमोशन या ट्रांसफर दोनों चीज हो सकती है। हाँ, थोड़ा स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं जरूर रहेंगी। संतान को लेके थोड़ा आप दुखी हो ऐसा भी दिख रहा है। क्या करना होगा तो आज घर में घी का दीपक जलाइए और चने की दाल, गुड़ और हल्दी आप किसी भी शिव मंदिर में दान देकर दिन की शुरुआत करिए। आपका दिन शुभ और सुंदर रहेगा। तो दर्शक मित्रों, ये तो हमने जान लिया आज का महत्वपूर्ण विषय आपके राशिफल।
तो चलिए मित्रों, अब जानते हैं हम आज के टिप्स के बारे में। आज के टिप्स के बारे में हम आपको बता रहे हैं कि आपको कर्ज मतलब लेना है, पैसों की दिक्कत होती है या बरकत नहीं हो पाती तो उसका कारण क्या है, या नौकरी नहीं मिल पाती उसका कारण क्या है। तो मेन बरकत होने की बात हो रही है, नौकरी नहीं, नौकरी चीज़ अलग है। तो बरकत क्यों नहीं होती, पैसे अपने बचते नहीं हैं, क्या कारण? तो हम जब कुंडली के अंदर देखते हैं तो हमारा सेकंड हाउस जो है वो धन भुवन है, यानी बैंक बैलेंस है। तो सबसे बड़ा डैमेज तो वहीं हो जाता है। सेकंड नंबर मित्रों हम देखते हैं तो आपका ट्वेल्थ हाउस जिसे हम खर्च कहते हैं, तो हम वहाँ फालतू खर्चा कर देते हैं। अब आया सवाल आपके सिक्स्थ हाउस। तो सिक्स्थ हाउस यह है कि हम खर्च तो करते हैं लेकिन कर्जा काढ़ के करते हैं, हमारे पास नहीं है तब भी हम करते हैं। तो मित्रों कभी-कभी ऐसा होता है कि जिस चीज़ की हमें ज़रूरत है वह प्राप्त करने के लिए हमें खर्च करना पड़ता है और तब हमें कर्ज भी लेना पड़ता है। तो ऐसी स्थिति अगर तुम्हारे पास बन गई है तो वो अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंस है, तो ऐसे एक्सपेंस तो होते ही हैं। तब कर्ज में अगर आप फंसे हो तो हमें सोर्स ऑफ इनकम बढ़े ऐसा काम करना है, और उसके लिए एक सिंपल और मतलब नॉर्मल एक काम है, कोई बहुत बड़ा कठिन काम नहीं है। केवल आपको पीपल के पेड़ में जल चढ़ाना है हर रोज, लेकिन गुरुवार के दिन यानी बृहस्पतिवार के दिन आपको वहां से एक पीपल का पत्ता तोड़ के घर लाना है और उस पत्ते पे आपको हल्दी से या कुमकुम से आपको ह्रीम, H R I M, ह्रीम, अथवा जिसको रिम भी लोग पढ़ते हैं, तो ह्रीम लिखना है। बस यही काम करना है और कुछ नहीं करना है। और उस पत्ते पर आपको कम से कम ग्यारह बार श्रीम ह्रीम नमः, याद रखिएगा, श्रीम ह्रीम नमः, यह मंत्र का जप करना है। ग्यारह माला, बार नहीं, मान लो टाइम नहीं है तो तीन माला, पर रोज हर बार तीन ही माला जप जाएगी।
फिर अपने पूजा में उसको रखिए, आरती वगैरह सब करिए। दूसरे दिन फिर से दूसरा पत्ता लाइए, यानी शुक्रवार को। ऐसा आपको गुरुवार तक, अगले गुरुवार तक पत्ते लाना है। फिर अगला पत्ता शुक्रवार को भी लाना है। जब शुक्रवार को हो जाएगा तो शुक्रवार के बाद, मतलब एक शुक्रवार से प्रारंभ किए दूसरे शुक्रवार तक पत्ता का लाना है और वो प्रारंभ करना है गुरुवार को। मंत्र जपना है ह्रीम श्रीम नमः, बस। इसके बाद जब आपका शुक्रवार पूरा होगा तो अगले शुक्रवार तक फिर से आपको मंत्र जाप करना है, पत्ता नहीं ले आना है। और उसी पत्ते को इकट्ठा करके नेक्स्ट फ्राइडे में, यानी third Friday, first Friday is over, sec पहले से शुरू करोगे, दूसरा, इसके बाद तीसरा, उसमें आपको उसे नदी में बहा देना है। बस इतना आप काम कर दीजिए, आपका काम पूरा हो जाएगा। एक गरीब को भोजन भी जरूर करा देना। ऐसा करने से लक्ष्मी की जो स्थिरता नहीं रहती वह रहने लगेगी। तो दर्शक मित्रों, दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।